Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज की वीडियो में आप सभी के साथ मैं दीपावली की पूजा विधि शेयर करने वाली हूँ। दिवाली के दिन आप किस प्रकार से पूजा कर सकते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको एकदम सरल तरीके से दिवाली की पूजा करना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले तो आपको चावलों का आसन देना है और चावलों के आसन पर आपको अपने लक्ष्मी गणेश जी और माता सरस्वती को विराजित करना है। आज के दिन सरस्वती जी की भी लक्ष्मी गणेश जी के साथ पूजा ज़रूर से करें। पीछे पोस्टर में है, अगर आपके पास पोस्टर नहीं हो और मूर्ति भी नहीं हो तो आप सुपारी के रूप में माता सरस्वती को बनाकर अपनी पूजा में रख सकते हैं, या फिर कोई कॉपी या पेन भी रख सकते हैं, वो भी सरस्वती माता का स्वरूप होता है। अब हम हमारा पूजन शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जल का छींटा देकर भगवान को स्नान कराना है। पूजा की चौकी जो है आप दिन में ही लगा सकते हैं। आज के वीडियो में तो मैं आपको एकदम सरल तरीके से पूजा करके दिखा रही हूँ। अगर आप कलश स्थापना भी कर रहे हो, नवग्रह की स्थापना भी कर रहे हो, उसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दिवाली से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज़ हैं मेरे चैनल पर, पचास से भी ज़्यादा, आप जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो अब मैं अष्टदल कमल पर ज्योत की स्थापना कर रही हूँ। याद रखें, दिवाली का जो अखंड दीपक होता है वो पूरी रात जलता रहना चाहिए। उसके अलावा पूजा शुरू करने से पहले भी एक दिया मैं प्रज्वलित कर रही हूँ। ये दिया आप घी का ले सकते हैं या फिर सरसों तेल का भी ले सकते हैं। दीपावली के दिन सरसों तेल के दिए भी जलाए जाते हैं, पर माता लक्ष्मी को विशेष रूप से एक घी का दिया भी लगाना चाहिए। छोटा हो या बड़ा हो, आप अपने अनुसार ले सकते हैं। तो यहाँ पर अष्टदल कमल मैंने बनाया है चावलों की हेल्प से। उसके ऊपर एक दिया रखेंगे। अब दिए का पूजन करेंगे। सबसे पहले दीपक पर हल्दी, कुमकुम, रोली, चावल सब कुछ अर्पित करेंगे। उसके बाद कुछ पुष्प अर्पित करेंगे और फिर भगवान को नमस्कार करेंगे। आप पूजा करते वक्त अपने फ़ोन में, मोबाइल में आप माता के मंत्र चलाकर रख सकते हैं, लक्ष्मी माता के। अब जो है सबसे पहले गणपति जी का तिलक करेंगे, उनके पूजन से शुरुआत करेंगे। तो गणपति जी को, माता लक्ष्मी को, माता सरस्वती को और मेरी फ़ोटो में कुबेर जी भी हैं तो उनका भी पूजन करेंगे। और आप माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु का भी पूजन कर सकते हैं, लक्ष्मी नारायण का भी पूजन कर सकते हैं। और अगर आप मंदिर में पूजा कर रहे हो तो, तो आपको अलग से चौकी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी, पर दिवाली है, नवरात्रि है, ये सब बड़ी पूजा होती है। अगर आप चाहें तो अलग से चौकी लगाकर भी पूजा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मूर्ति पर और माता की फ़ोटो पर दोनों पर ही भगवान को तिलक कर दिया है। रोली का, कुमकुम का तिलक करने के बाद अब अक्षत रूपी चावल अर्पित करेंगे। तो भगवान को जो चावल आप चढ़ाएंगे वो टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। पूजा का चावल आप अलग से ला सकते हैं। साथ ही साथ आपके घर में जो भी गहने जेवरात होंगे, अपनी तिजोरी होगी, उनको भी आज के दिन धूप दीप ज़रूर से दिखाएं। अगर आप सब बाहर नहीं निकाल सकते हैं तो तिजोरी में ही आप धूप दीप दिखा दीजिए।
फिर भगवान को वस्त्रों के स्वरूप में मोली अर्पित करेंगे। आप यहाँ पर वस्त्र भी अर्पित कर सकते हैं, माता लक्ष्मी को श्रृंगार सामग्री अर्पित कर सकते हैं। मैंने यहाँ वस्त्रों के स्वरूप में भगवान को मोली चढ़ाई है। आप सभी घर वाले अपने माथे पर भी तिलक करें और अपने हाथों में भी मोली धागा ज़रूर से बांधें। अब माता को अर्पित करेंगे इत्र। गणपति जी को, सरस्वती जी को, सभी को इत्र लगाएंगे। माता को सुगंधित चीज़ें अति प्रिय हैं, इसलिए माता को फूल हैं, इत्र है, ये सब चीज़ें अर्पित करी जाती हैं। तो आप अपने माता को इत्र ज़रूर से लगाएं। खुद भी पूजा में परफ्यूम, डियो इत्यादि लगाकर बैठें। अब भगवान को फूल अर्पित करेंगे। फूल आप कोई से भी ले सकते हैं, फूल माला ली जा सकती है, पर माता लक्ष्मी को खासकर गुलाब का और कमल का फूल अति प्रिय है। तो आप माता को गुलाब का फूल अर्पित करें, कमल का मिल जाए तो वो भी चढ़ाएं, वरना जो भी फूल आपको मिल रहे हों वो सब फूल आप माता लक्ष्मी को अर्पित कर सकते हैं। लाल गुलाब या गुलाबी रंग का जो गुलाब होता है, दोनों में से जो मिल जाए वो आप चढ़ा सकते हैं। मैंने यहाँ गहरे गुलाबी रंग के गुलाब माता को अर्पित करे हैं। तो माता को मैंने गेंदे के फूल और सरस्वती माता को सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाएं। गणपति जी को आप दुर्वा भी अर्पित कर सकते हैं। दुर्वा के साथ साथ गणपति जी को गुड़हल का फूल मिल जाए तो वो भी आप चढ़ा सकते हैं। पर दिवाली की पूजा रात को होती है ज़्यादातर और रात तक गुड़हल का फूल मुरझा जाता है। तो इस प्रकार से भगवान को फूल, फूल माला सब कुछ अर्पित करने के बाद अब जो है पान का पत्ता लौंग इलायची में चढ़ा रही हूँ। अगर आपको पान का पत्ता मिल जाए तो आप माता को उसका भोग ज़रूर से अर्पित करें। आप अगर पान का पत्ता ना हो तो पान, जो खाने वाला पान होता है, उसका भी भोग माता को चढ़ा सकते हैं। अब जो है अनाज का पूजन करेंगे। साथ ही साथ धनतेरस के दिन जो आप धनिया लाए थे वो भी इन्हीं अनाज में रख लीजिए। आप सात, आठ, नौ या पाँच जितने अनाज लेना चाहें ले सकते हैं। अनाज में आपको खड़ा धान्य लेना चाहिए, जैसे दालें जो टूटी हुई होती हैं वो दाल नहीं लेनी है, ऐसे खड़ा धान्य लेना है जैसे गेहूं है, चावल, धनिया, इलायची, बादाम, काजू, किशमिश, कुछ भी ले सकते हैं। ये पांच चीज़ें रखेंगे। हमारे घर में धन धान्य सभी का विकास हो, सभी चीज़ें भरी रहें, इसीलिए जो है धन के साथ धान्य की भी पूजा करी जाती है। माता लक्ष्मी के आठ स्वरूप हैं। विद्या का स्वरूप, अन्नपूर्णा का स्वरूप, धन का स्वरूप, वैभव का स्वरूप, इसीलिए सभी रूपों की माता की पूजा हो, इसीलिए जो है अन्न धन सब कुछ पूजा में रखा जाता है और सभी की पूजा करी जाती है। अब माता को प्रसाद में क्या अर्पित करें? आप फल चढ़ा सकते हैं, जो भी मिठाई आप दिवाली के लिए लाए हों वो चढ़ा सकते हैं। आपके घर में पारंपरिक रूप से कुछ बनता हो, जैसे हमारे यहाँ मूंग दाल का हलवा बनता हो तो वो चढ़ा सकते हैं। खील बताशे दिवाली के दिन विशेष महत्व रखते हैं, तो आप खील बताशे ज़रूर से अर्पित करें। साथ ही साथ आप चावलों की खीर का भोग भी माता को लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से अब धूप दिखा देंगे। पूजा में धूप दिखाएं। आप दिवाली के दिन अपनी किचन की पूजा भी ज़रूर से करें, अपनी गैस चूल्हे की, अपने मिक्सर ग्राइंडर की, उनकी पूजा करें। आप एक नई किताब लाकर उसकी पूजा करें, अपनी दुकान पर जाकर वहाँ भी दीपक चलाएँ, पूजा करें।
अब माता को कौड़ी और गोमती चक्र में अर्पित कर रही हूँ। कौड़ी और गोमती चक्र माता को अति प्रिय है, क्योंकि लक्ष्मी माता समुद्र से आई हैं, इसलिए समुद्र की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो उन्हें अति प्रिय है। जैसे कमल का फूल है, कमल गट्टा, कौड़ी, गोमती चक्र, ये सब माता को इसलिए अर्पित किया जाता है। तो अगर आपको कौड़ी गोमती चक्र मिल जाए तो ज़रूर से चढ़ाएं। अब जैसा मैंने बोला, धान्य के साथ धन की भी पूजा करेंगे तो आप पैसे रख सकते हैं अपनी पूजा में, सोने चांदी का सामान रख सकते हैं, नया या पुराना कोई भी सोने चांदी का सामान अपनी पूजा में रखें और उनकी पूजा करें। फिर आपको जो है झाड़ू का पूजन भी आज के दिन ज़रूर से करना चाहिए। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदी जाती है और उसके बाद उसकी पूजा करी जाती है। हमारे यहाँ इस प्रकार से छोटी सी पूजा की झाड़ू अलग से ही मिल जाती है, ये लेना ज़रूरी नहीं है। आप जो है आपके यहाँ नॉर्मल जो झाड़ू मिलती होगी अपने घर की, वो झाड़ू लाकर आज के दिन उसका पूजन ज़रूर से करें। झाड़ू में लक्ष्मी का वास माना जाता है, इसलिए आप झाड़ू की पूजा ज़रूर से करें। तो आप झाड़ू की पूजा कर लें। इसके बाद अब जो है दिवाली के दिए, दिवाली जो है प्रकाश का उत्सव है, प्रकाश का पर्व है, इसलिए दिवाली के दिन बहुत सारे दिए जलाए जाते हैं। आप जितने चाहें उतने दीपक जला सकते हैं। आजकल वैक्स के दिए, कैंडल्स एटसेट्रा भी आते हैं, उनके साथ साथ पर आपको मिट्टी के दिए भी ज़रूर से प्रज्वलित करने चाहिए। तो मिट्टी का सबसे पहले तो आपको एक बड़ा दिया लेना होता है। तो बड़ा दिया जो है माता के रा-, सामने रात भर जलता रहना चाहिए, उस पर काजल भी बनाया जाता है। मैंने यहाँ अभी ये प्रज्वलित करके नहीं दिखाया है, पर आप दिवाली वाले दिन इसे विधिवत प्रज्वलित करिए। और इसमें सरसों का तेल भरना होता है, तो दिवाली का जो बड़ा दिया होगा उसमें सरसों का तेल ही आप बढ़ें, भरें। उसके साथ और दिए लेने होते हैं, छोटे दिए, आप सात, ग्यारह, इक्कीस जितने लेना चाहें ले सकते हैं। फिर अंत में जब पूरी पूजा हो जाए, जब सारे दिया पर जला लीजिए, उसके बाद आपको मूंग चावल का आखा अर्पित करना होता है। मूंग चावल का आखा मतलब आपको दोनों हाथ में मूंग और चावल लेने हैं और इस प्रकार से तीन बार भगवान को अर्पित करने हैं। सभी घर वालों को भगवान को मूंग चावल चढ़ाने हैं। मूंग जो है, अ, हर हरियाली दर्शाते हैं, आपके घर में हर समय धन धान्य सब भरा रहे, बुद्धि दर्शाते हैं, गणपति जी को चढ़ाए जाते हैं, इसीलिए मूंग चावल ऐसे तीन बार ज़रूर से चढ़ाएं सभी परिवार वाले। फिर भगवान को आप पुष्पांजलि अर्पित करें, यानी पुष्प के पत्ते थोड़े से अर्पित करें। जो भोग प्रसाद आपने जो घर में खाना बनाया होगा सभी चीज़ों का माता को भोग लगाएं विधिवत रूप से, और उसके बाद अंत में आरती करें। काफ़ी लोग बोलते हैं दिवाली के दिन आरती नहीं करते, पर ऐसा कुछ नहीं है। आप बाकी दिन भी तो लक्ष्मी माता की अपने मंदिर में पूजा करते ही हैं, तब भी आरती करते हैं, इसलिए दिवाली वाले दिन भी आरती कर सकते हैं। तो आप माता की आरती करें, गणेश जी की आरती करें, सरस्वती माँ की आरती करें और फिर दक्षिणा चढ़ाकर अपनी पूजा पूर्ण करें। इसके बाद अपने पूरे घर में आप दिए रख दीजिए, अपने पितरों के नाम के, आप जो है अपने ऑफिस में, अपना जो किचन है, किचन के स्लेब पर, मंदिर के पास, दरवाजे पर, चौखट पर, हर जगह दिए रखने हैं। और आपको जो है पानी का जो मटका होगा या आरओ लगा होगा वहाँ पर भी दिया रखना है। पर दिए रखते हुए आप सावधानी बरतें, कहीं भी दिए को पर्दा वर्दा कुछ आग ना लग जाए, क्योंकि दिवाली पर डेकोरेशन करते हैं। अभी तो मैंने आपको दिए प्रज्वलित करके नहीं दिखाए हैं, पर आपको दिवाली पर दियों को खील बताशा सब चढ़ाना है, रोली चावल अर्पित करना है और इस प्रकार से दियों का पूजन करना है। तो इस तरीके से आपकी दिवाली की पूजा पूर्ण हो जाएगी। इस वीडियो में मैंने आपको एकदम सरल और संक्षिप्त रूप से बताया है कि दिवाली की पूजा किस प्रकार से करनी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Diwali और आगे आने वाले अन्य त्योहारों के लिए।